नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनी के बारे में जो देखा जाए तो फिलहाल के लिए कंपनी बहुत छोटा है, मगर मुझे लगता है इस कंपनी का जो मैनेजमेंट टीम है और जिस तरीके से धीरे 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 करके ग्रोथ कर रहा है और जिस तरीके से खुद का बिजनेस को मतलब अ, बड़ा कर रहा है, उस हिसाब से इस कंपनी एक ना एक दिन अच्छा खासा एक मल्टीबैगर रिटर्न दे सकते हैं। तो कंपनी कौन सा है और इसका ग्रोथ पोटेंशियल कहाँ पे आपको दिखेगा, सब कुछ मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया सर इस कंपनी के फ्यूचर क्या है, एक बार जरूर वीडियो बना के दीजिएगा। तो चलो उसी के बारे में डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन इसी चैनल के माध्यम से कंटिन्यूसली मिलता रहेंगे। और साथ ही साथ हमारा यहाँ पे शॉर्ट वीडियोस का जो सीरीज है उसको देखना मत भूलिएगा, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा, मैं गारंटी के साथ आपको बोल सकता हूँ। ये सारे इन्फॉर्मेशन शायद आपके पास नहीं है, अपडेट एकदम डेटा आपके सामने यहाँ पे शॉर्ट वीडियोस के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो कंपनी कौन सा है? कंपनी एक ज्वेलरी एंड जेम्स बिजनेस करने कंपनी है जिसका नाम है KALYAN JEWELLERS। KALYAN JEWELLERS देखा जाए तो 1997, सॉरी माफी चाहता हूँ, 1993, तो 1993 से कंपनी स्टार्ट हुआ था, तब से लेकर आज तक काम कर रहा है कंपनी। अराउंड देखा जाए तो 30 साल कंपनी हो चुके हैं। 2023 में अगर अभी 2023 स्टार्ट हो चुके हैं, उस हिसाब से देखा जाए तो कंपनी 30 इयर्स कंपनी बिजनेस कर चुके हैं इस फील्ड में। तो इस 30 इयर्स में कंपनी क्या किया और किस तरीके से ग्रोथ किया उसी के बारे में डिस्कशन करूंगा। सबसे पहले कंपनी ने जो रिपोर्ट और डेटा अपडेट अपडेट किया वो चीज़ आपको दिखाऊंगा। आप कहेंगे सर उस डेटा देख के क्या होगा? देखिए, मान के चलिए आपने किसी कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए सोचा है, तो वो क्या आप आंख बंद करके उस कंपनी के ऊपर निवेश कर लेंगे? मान के चलिए आपने कोई भी फ़ोन खरीदने के लिए आ, सोचा है, मान के चलिए आपने कोई बड़ा फ़ोन, चलो आईफोन खरीदारी करेंगे, तो क्या डायरेक्ट जाकर आप दुकान में जाएंगे और बोलेंगे कि कोई भी आईफोन दे दीजिएगा? ऐसे बिल्कुल भी तो नहीं ना। आप उसके फीचर्स चेक करेंगे, वेबसाइट जाकर चेक कर सकते हैं, अपने दोस्त दोस्त आपके दोस्त खरीदारी किए तो उसके साथ जाकर आप डिस्कस करेंगे। तो बहुत कुछ करने के बाद आप एक आईफोन खरीदारी करते हैं। सेम टू सेम स्टॉक के ऊपर इस तरीके से लोगों लोगों के मन में इस तरीके से थिंकिंग होते हैं कि स्टॉक अगर मैं खरीदारी भी कर लूँ, अगर मुझे थोड़ा सा लॉस हो तो मैं बेच सकता हूँ, मगर कोई भी फिजिकली प्रोडक्ट जैसे फ़ोन खरीदारी कर लिए तो उसको तो बेच नहीं सकता। अगर वो उसको बेचेंगे भी तो मान के चलिए 1 लाख रुपया देकर फ़ोन खरीदारी किए तो जब बेचने जाएंगे तो 50,000 रुपया भी नहीं मिलेगा। तो इसीलिए लोग वो चीज़ को अच्छा अच्छी तरीके से मतलब रिसर्च करते हैं, उसके बाद खरीदते हैं, मगर बाकी जो स्टॉक के ऊपर रिसर्च है वो ना देखकर ही कर लेते हैं। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसी तरीके से प्रॉब्लम्स में पड़ते हैं। देखिए, मेरे एक रिश्तेदार है, उन्होंने आ, मुझे कमेंट किया और उन्होंने मुझे बोला कि मेरे पास एक कंपनी का हिस्सेदारी है और मैं बहुत बड़ा क्वांटिटी खरीद के रखा, अराउंड अराउंड एक लाख रुपये निवेश करके रखा, और वो भी उसका प्राइस रेंज सुन लीजिएगा। कंपनी का नाम मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा। कंपनी का अभी प्राइस चल रहा है एक रुपया दस पैसा। तो सोचिए उनका कहने का मतलब है एक रुपया दस पैसा चल रहा है, अगर वो दो रुपया चला जाता है तो मेरे फंड डबल हो जाएगा, इसलिए मैं एक लाख रुपया निवेश किया। मगर सोचने वाला बात यही है, जो कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं, मैं उसको बोल चुका हूँ दो रुपया जाएगा क्या उसका कोई गारंटी नहीं है, मगर हाँ इसका गारंटी है वो दस पैसा जरूर आएगा। तो कंपनी का मैं डिटेल्स एनालिसिस करके मैं उसको बताया हूँ, तो वो तो थोड़ा सा घब-, घबरा चुके हैं। तो फिर भी ऑब्वियसली वो ऑब्वियसली इस कंपनी के ऊपर तीन रुपया शेयर में खरीद के रखे हैं, तो आज वो एक रुपया चल रहा है, एक रुपया दस पैसा। तो उसको मैं बोला हूँ उस कंपनी से अभी निकल जाओ, नहीं तो वो एक लु-, एक लाख रुपया भी के जो बाकी पैसे बचे हुए हैं वो भी चला जाएगा। तो देखिए आपको मैं बार-बार यही चीज़ सिखाता हूँ कि देखिए आप सही कंपनी के ऊपर निवेश करके सही रिटर्न कमाइए। देखिए आप एफडी क्यों करते हैं? क्योंकि सेफेस्ट जोन में आप काम करना चाहते हैं। तो आप एफडी ना करके बहुत सारे जगह पे तो इंटरेस्ट ज़्यादा देकर पैसा लेते हैं, तो वहाँ पे क्यों नहीं निवेश करते? क्योंकि देखिए वहाँ पे आप जानते हो वहाँ पे रिस्क है, वहाँ पे पैसा मिलने का चांसेस कम है। तो आप स्टॉक मार्केट में आए हैं, यहाँ पे तो रिस्क है ही, साथ ही साथ आप अच्छे कंपनी के ऊपर निवेश करेंगे तो आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो same to same G sorry Kalyan jewellers जो है इसका भी ग्रोथ और पोटेंशियल अच्छा दिख रहा है मुझे, तो इसीलिए मैं इसके ऊपर बात करूंगा। तो चलो सबसे पहले मैं इस कंपनी का न्यूज के बारे में बात कर लेता हूँ। जो न्यूज आया है किसमें, बिजनेस स्टैंडर्ड के ऊपर। तो मैं ध्यान से इस चीज़ को देखना क्योंकि एक अच्छा खासा न्यूज पब्लिश किया, तो पूरा क्रेडिट मैं बिजनेस स्टैंडर्ड को दूंगा। तो यहाँ पे क्या न्यूज है आप देख सकते हैं, कल्याण ज्वेलर्स सर्जेस सिक्स परसेंट, मतलब ग्रोथ हुआ है six percent and report up to thirteen percent revenue growth in quarter three. मतलब पहले से ही एक न्यूज अपडेट हो चुके हैं कि तेरह परसेंट रेवेन्यूज का ग्रोथ होने वाला है। देखिए इस तरीके से एनालिसिस कौन करते हैं? आप कहेंगे सर या आपने इस तरीके से एनालिसिस किया, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। बड़े-बड़े जो इंस्टीट्यूशन है वो लगे पड़े रहते हैं हर कंपनी के ऊपर, उसके ऊपर उसको देखना है वो कंपनी कितना ग्रोथ कर रहा है, वो कंपनी कितना दूर जा सकते हैं, तो उसी का ग्रोथ के पोटेंशियल के हिसाब से यहाँ पे बातचीत किया गया है। कल्याण ज्वेलर्स आप सभी जानते हैं इंडिया के एक पॉपुलर कंपनी बन चुके हैं। आप इसका कंपटीटर के हिसाब से देख सकते हैं टा-, टाइटन जो नंबर वन है, बहुत बड़ा कंपनी है। उसके बाद देखिए राजेश एक्सपोर्ट जो सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है, उसके बाद कल्याण ज्वेलर्स। देखिए इस कंपनी के मैं जब से स्टार्ट स्टडी करा तब दस हजार करोड़ से भी नीचे था, दस हजार करोड़ से भी नीचे था, आज बारह हजार आठ सौ करोड़ पहुंच चुके हैं। तो इसका मतलब कंपनी में एक पोटेंशियल है, जो पोटेंशियल हमेशा धीरे-धीरे करके ग्रोथ होता जा रहा है। आप ध्यान से देखेंगे शेयर यहाँ पे देखिए सर्जेस कितने परसेंट ग्रोथ हुआ उसी के बारे में बात किया जा रहा है। और इसके ग्रोथ होने के पीछे जो कारण है, कंपनी कंटिन्यूसली ग्रोथ कर रहा है, साथ ही साथ कंपनी जो यहाँ पर रिपोर्ट पब्लिश किया जो साढ़े तेरह परसेंट का ग्रोथ होने वाला है रेवेन्यूज का। देखिए आपको लग रहा है कि साढ़े तेरह परसेंट, आप तो सोच रहे हैं कि सौ रुपीज़ में साढ़े तेरह परसेंट मतलब तेरह रुपया है, तो इसमें इतना ग्रोथ हुआ। तो इस सौ रुपये अगर सौ करोड़ आप सोच सकते, मतलब सोच लेते तो कितना तेरह तेरह सौ करोड़ के आसपास यहाँ पे प्रॉफिट मिल जाता। तो यही एक ग्रोथ ऑफ पोटेंशियल जो कंपनी को आगे बढ़ने के लिए जरूर हेल्प करेगा और जितने सारे इन्वेस्टर है उसको भी फायदा होगा। तो मैं वीडियो को लास्ट तक जरूर देखने के जरूर कहूँगा, क्योंकि इसका चार्ट पैटर्न जो आपको दिखाऊंगा आप देखकर शौक हो जाएंगे कि जो लेवल मैं आपको हमेशा बताता हूँ उस लेवल से किस तरीके से शानदार एक मोमेंटम आपको देखने को मिला। तो कंपनीज के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको बता दूं, सिर्फ दो ही चीज़ कहूँगा। कंपनी का जितने सारे कंपटीटर है उसके हिसाब से देखा जाए तो कंपनी का return of equities, return of capital employed थोड़ा सा वीकनेस में है। हाँ, डेप्थ वन परसेंट से भी ज़्यादा है, ये थोड़ा सा कंपनी के लिए वीकनेस है। साथ ही साथ कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स कितना है, पॉइंट नाइन एट परसेंट के आसपास है, तो अच्छी बात है। कंपनी का देखिए ट्रेडेड रिसीवेबल जो है 117 करोड़ के आसपास, सॉरी एक सौ सत्तर करोड़ से करोड़ के आसपास। तो कंपनी का डे टू डे सब, सब कंपनी को पीछे छोड़ दिया जि, जितने सारे कंप्यूटर है, तो क्योंकि चार दिनों के अंदर अंदर इसका हाथ में पैसा आ रहा है। तो ये एक खासियत है इस कंपनी का। तो यही खासियत के कारण कंपनी धीरे धीरे करके खुद को ग्रोथ को और पोटेंशियल को बढ़ा रहा है। तो कंपनी के देखिए रिटर्न के मामले में कंपनी किस तरीके से रिटर्न दिया, देखिए कंपनी अभी एक साल में सिक्स सेवेंटी फाइव परसेंट का रिटर्न दिया। सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ बहुत तगड़ा तो यहाँ पे देखने को मिला है। और कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन जो किया, कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट मेंटेन किया। कंपनी फिर से 2021 में लॉसेस किया और उस लॉसेस भी छोटा मोटा था। देखिए आपको ये देखना है कि कंपनी लॉस कितना कर रहा है और कंपनी प्रॉफिट कितना कर रहा है। अगर लॉसेस से कई गुना 10, 12, 20 गुना आपको प्रॉफिट दिखे तो सोचना वो लॉसेस कुछ भी नहीं है, उसको फिर से वो कंपनी रिकवरी कर चुके हैं। और इस बार तो सारे हद पार कर देने वाले हैं, 420 करोड़ के आसपास यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहा है ईयर टू ईयर। तो इसलिए देखिए इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर भरोसा करना स्टार्ट किया। पहले तो भरोसा नहीं करते थे, धीरे धीरे करके उसका स्टेक भी बढ़ा चुके हैं और पब्लिक भी देखिए अच्छा खासा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है। प्रोमोटर के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिला है। तो मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, जब कोई भी स्टॉक के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं उसके चार्ट पैटर्न जरूर देखना, चार्ट ही सब कुछ आपको बता देंगे। देखिए यहाँ पे जो हाई जो लेवल था उसको बोला जाता है रेजिस्टेंस, उस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किसने किया इस लेवल में, इस कैंडल में। मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, कोई भी कैंडल अगर ब्रेकआउट हो रहा है लॉन्ग जर्नी करके तो एंटी मत होना। हाँ, एक ही जगह पे वॉल्यूम करके अगर ब्रेकआउट होता है तो एंटी मत ले लेना, नहीं तो अगर लॉन्ग जर्नी करके एंटी हो रहा है तो बिल्कुल एंटी मत लेना, क्योंकि आपको वेट करना है कोई भी रिट्रेसमेंट होने के बाद वो लेवल टच करने के बाद फिर से ब्रेकआउट करे। तो फिर से ब्रेकआउट किसने किया, इस कैंडल ने। तो मेरे हिसाब से इस कैंडल, ये जो कैंडल है इस कैंडल में एंटी होना और इस कैंडल के ऊपर आपको, अ, मतलब टारगेट रखना है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस इसके नीचे रखना है थोड़ा सा दूर में, और इसके ऊपर से एंट्री लेकर वन टू थ्री रेशियो का टारगेट रखना है। आप कहेंगे सर क्या आपने यहाँ पे एंट्री लिया? नहीं, मैं यहाँ पे एंट्री नहीं ले पाया क्योंकि मेरा उस टाइम थोड़ा सा प्रॉब्लम इशू चला था, मैं एंट्री नहीं ले पाया। मैं एंट्री कहाँ पे लिया, मैं यहाँ पे एंट्री लिया।
मैं इसके नीचे स्टॉप लॉस जरूर रखूंगा, ऑब्वियसली इसके नीचे स्टॉप लॉस रखूंगा और टारगेट मेरा टेलिंग होता रहेंगे one is to three ratio का। तो अभी तक टारगेट नहीं फिलअप हुआ तो थोड़ा सा मैं वेट कर रहा हूँ, ऑब्वियसली टारगेट देंगे जिस तरीके से तेजी यहाँ पे देखने को मिला और जिस तरीके से न्यूज पब्लिश किया गया है। तो आप इस तरीके से लर्निंग प्रोसेस जानना चाहते हैं, टेक्निकली चार्ट पैटर्न सीखना चाहते हैं, बहुत कुछ टेक्निकली चार्ट पैटर्न में मैं इंट्राडे में करता हूँ, तो उस टेक्निकली चार्ट पैटर्न सीखना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मेरे इस वीडियो को अच्छा लगे है तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।